हेलो दोस्तो बेटा कैसे है आप लोग दोस्तो हम mechanical properties of fluids पर डिसकस कर रहे हैं और हमारा कौन सा lecture है lecture number fourth है कल हमने Pascal's law के बारे में पढ़ा था Pascal's law ने हमें बताया था कि that pressure remains constant throughout the liquid no matter what the gravitational force acting on the liquid is or fluid is तो आज हमें बेटा hydraulic lift और hydraulic brakes हाँ वही hydraulic brakes जो हमारे four wheelers में काम करते है hydraulic lifts यानने जो हमारे tractors या हमारे trolley's को क्या करती है पीछे से उठाती है cranes को उठाती है अब ये work कैसे करती है छोटे से pressure पर ये कैसे काम करता है ये हमें आज के lecture में पढ़ना है मैंने पहले से diagram इसलिए बना दे थी कि आप हमारा थोड़ा सा time बच जाए ताकि हम कम से कम time में ज्यादा से ज्यादा lecture क्या कर सके cover up कर सके तो हमें क्या करना है पता है हमें Pascal's law का क्या पढ़ना है application पढ़ना है तो आपको Pascal's law का statement तो पता ही होगा Pascal's law का statement मैं एक बार फिर से याद करा देता हूं तो Pascal's law ने कहा था कि the pressure applied at any point of an enclosed fluid आप देखते रही है इदर lift की तरब देखते रही है मैं बाद में यह सब कुछ पोस्ट लूँगा the pressure applied देखे इसमें fluid है यह दोनों अप्लाइड to any point of enclosed fluid at the state of rest is transmitted equally and undiminishedly to every point of fluid and also on the walls of container अगया यहने क्या होगा हम इसको जब नीचे करेंगे तब यह कैसे जा रहा है उपर जा रहा है चोटे से चोटे force में यह भी कैसे जाएगा उपर जाएगा this is the mechanism of hydraulic lift बहुत ही आसान है क्योंकि दोनों तरफ P1 और P2 दोनों pressure कैसे है दोनों same ही है तो पहले तो इस तरफ जाते है कि इसे पढ़ लेंगे एकदम आसान lecture रहेगा हम क्या करेंगे एक और lecture रहेगा mercury borometer का वो शाम में लेंगे लेकिन अभी क्या करेंगे hydraulic lift के बारे में हम easily exam में क्या हो सकता है जब brake apply करते हो तुम तब वो brake आपके पैडल से चारो wheels तक कैसे जा रहा है वो जो system है वो चारो wheels पे काम कर रहा है ना दीखे हम cycle चला देते बचपन में तो बचपन में हम brake apply करते थे एक वायर रहती थी और वो वायर टायर को क्या करती थी रोक देती थी ऐसा तो नहीं है हमारे four wheeler में तो ब्रेक है तो इन्हें हो क्या रहा है exactly तो उसे बढ़ते है बेटा इस lecture में शानती से एकदम आराम से बेढ़ जाए बिलकुल tension मत लीजे hydraulic lift शूरू करता है डायग्राम निकालनी है और सबने description में दी हुई links का यूज करके पहले lectures भी क्या करने है पढ़ लेना है आगा समझ में तो आगे बढ़ते है बेटा comment section में लिखते रहिए तो बेटा देखे शानती से एकदम मैंने पहले ही लिख लिए है इसलिए कि हमारा time थोड़ा सा बज है मैंने अब यहां पर पानी डाला नहीं ने तो डायग्राम कैसे होती थी बहुत ही रॉफ दिख जाती थी जिसको कहा जाता है बहुत ही compact जाती तो इसलिए मैंने पानी यहां पर निकाला नहीं है लेकिन इस पूरे white section में पानी बरा है यह एक piston है A1 यह surface area यह दूसरा surface area A2 A1 से बहुत ज्यादा होता है बहुत ही ज्यादा होता है A1 बहुत कम है P1 P2 P1 is the pressure on A1 P2 is the pressure on A2 अब अंदर सब पानी और fluid भरा है यह आप समझ लीजे अब hydraulic lift का use क्या होता है कि यहां पे इस larger area पे कोई load अगर हमने रख दिया अब हमें क्या करना है समझ लीजे कि हमें इस pain को उठाना है यह pain एक बहुत बड़ा load है अब क्या होगा अब हम इसे directly तो नहीं उठा सकते हमें क्या करना बड़ेगा यहां से अंदर प्रेशर अपलाए करना बड़ेगा अंदर force अपलाए किया हमने F1 पे force अपलाए किया F1 से force अपलाए किया pressure liquid से होते हुए fluid से होते हु पर जाएगा तो that is the basic principle for hydraulic lift अब हम देखते हैं हमने लिखा क्या है hydraulic lift is used to lift और support heavy objects such as cars and trucks यह हम सब तरफ देखते हैं बहुत easily यह work होता है and it works हो गया तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया hydraulic lift is used to lift और support heavy objects यह point में आखिर में रब करके यहाँ पर एक आखरी point लिखूंगा तो इसे आप एक बार लिख लिजिएगा दूसरा हमने क्या लिखाया देखें यहाँ पर it works on the principle of Pascal's law किस पर work कर रहा है Pascal's law पर work कर रहा है a tank containing fluid यह इस पिस्टन को मैंने क्या लिख लेया s2 s1 and s2 s1 has very very small area a1 s2 has very large area as a2 and a2 is very very larger than a1 तो piston s1 is used to exert force f1 directly on fluid or liquid and that pressure create is f1 p1 is equal to f1 by a1 तो इसने इतना pressure create किया अब उसी समय हुआ क्या upward force act हुआ piston a2 पे और s2 पे और वो force था p2 into a2 यह कौन सा force था यह upward force था क्योंकि यह कहा आ गया नीचे आ गया यह नीचे आ है इसलिए यह कहा गया उपर गया इस ट्रैवलिंग से pressure travel हुआ और f2 is equal to p2 into a2 यह formula कहाँ चाहा है pressure is equal to force upon area f2 is equal to p2 into a2 पर अब हुआ क्या pressure p1 और p2 तो लिखी नहीं सकते न आप pressure दोनों तरफ कैसा है बटा सेम ही है तो according to Pascal's law pressure दोनों तरफ कैसा है सेम आया तो p1 is equal to p2 तो we can write f1 is equal to p1 into a2 और p1 की value क्या लिख दी f1 upon a1 अब देखिए equation क्या हो गया f2 is equal to f1 a2 upon a1 अगर a2 बहुत ज्यादा है a1 से तो f2 भी f1 से कैसा होगा बहुत ज्यादा होगा यानि second इसमें का force second container और second एक ही container है second piston का force पकड़ लिजे a2 का force पकड़ लिजे a1 के force से बहुत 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 ही ज्यादा है क्यों क्योंकि हमने इसे प्रू कर दिया क्योंकि pressure is traveling undiminutally तो this is the only reason this shows that small force even very very small force on s1 will appear as very large force on s2 इसलिए तो होता है ना कि हम बहुत ही कम force अपलाय करते हैं हमने फोर्विलर का jack देखा होगा फोर्विलर का jack देखा होगा कि बहुत कम force अपलाय करते हैं और पूरी vehicle क्या हो जाती है उड़ जाती है हो गया तो उस type की काम करता है hydraulic lift that very small force on piston small piston will appear as very large force on larger piston और इसे हम कैसे लिख सकते हैं मैं बस इसे एक point को रब करके यहां पे लिखूंगा therefore heavy object therefore heavy objects can be easily mood up and down they can be easily mood up and down देखे boards के लिए करवा रहा हूँ बहुत ही important है कहां इतना सब कुछ लिखके हम बहुत ही detail में hydraulic lift को समझ सकते हैं समझ में आ गया कि बहुत कम force जब F1 पे लगेगा तो बहुत ही ज्यादा force कहां पे लगेगा A2 पे लगेगा same structures में hydraulic brakes भी काम करते हैं लिख लीजे screenshot निकाल लीजे ताकि आगे बढ़ सके और आप कहां पे जाएंगे हम hydraulic brakes पे एसे ही काम करते हैं same structure होता है आगे समझ में आपको तो लिखते रहिए हम आगे बढ़ते हैं तो बढ़ता चलिए पढ़ता है hydraulic brakes के बारे में बहुत ही आसान है लेकिन थोड़ा सा अलग है देखिए मैं डाइगराम निकाल कर रखिए हैं शांती से देखिए क्या है डाइग boxes में निकाले हैं यह master cylinder यह आपका पैर है यह आपका पैर कि जिससे आप brake डबाएंगे यह जो ब्राउन कलर का दिख रहा है न यह master cylinder यह आपना brake brake के नीचे यह cylinder होगा इसे हम A1 कहेंगे यह हमारा क्या हो गया A1 हो गया अब यह चार पैये हैं जो पैयों पे गाड़ी चल र लगा है यह पैये को लगा है एक भील को है एक भील को है तो A2 A2 सबको लिख लिया इसे हमने कहा दिया slave cylinders यह master यह क्या हो गया अब होगा क्या हम जब brake पे पैयर लगाएंगे और थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो यह औरेंज यह जो पिंक कलर का है यह पैडल पुश करेगा ओईल को यह सब कनेक्टेड है according to hydraulic tubes अब oil सब तरफ है अब Pascal शहाब ने क्या कहा था कि pressure सब तरफ equally divide होगा जब हम brake apply करते है बेटा तो होता क्या है यहां से देखिए एक बार मैं sketchman हाथ में लेता हूँ फिर बताता हूँ कि होरा क्या है देखिए यहां से पैडल आपने दबाया यहां से हमने पैडल दबाया अब यह जो brown color का fluid है यह piston आगे बढ़ गया और brown color का fluid आगे बढ़ गया आगे बढ़ गया तो यह सब piston कहां हो गया forward push हो गया क्यूं क्यूंकि oil तो maintain करना है ना tubes में उसको जगाई नहीं है expansion की अगर expansion की जगा उसको नहीं है तो हम क्या करेंगे यह pistons क्या हो जाएगा अपने आप मू हो जाएगा और सब तरफ से यह piston क्या होगा आगे मू होगा और यह pistons slave cylinder में के pistons जब आगे मू होगे तो automatically किसको टच करेंगे wheels को टच करेंगे और wheels क्या हो जाएंगे रुक जाएंगे समझ में आ रहा है आपको हो क्या रहा है कि यह हमारा कौन सा cylinder है master cylinder इस पे हमारा पैर है यह हमारा पैर है इस पैर से यह piston आगे बढ़ेगा यह जो brown color का आपको दिख रहा है घुमता हुआ दोड स्लेव सिलेंडर से अब यह स्लेव सिलेंडर क्या कर रहा है connected है master सिलेंडर से अब master सिलेंडर पर क्या अपला होगा pressure अपला होगा कितना pressure अपला होगा fp1 is equal to f1 by a1 फिर यह धीरे-धीरे सब तरफ जाएगा और oil को maintain करने के लिए सब piston आगे जाएंगे और किसको टच होंग और हमारा vehicle क्या हो जाएगा रुक जाएगा यही मैंने इस पूरे लिखावडी में लिख बताने की कोशिश किये कि हमने exactly क्या किया है कि सबसे पहले क्या होगा hydraulic brakes work on the principle of Pascal's law it consists one master cylinder a1 which has one end to the brake pedal फिर बाद ने other end of the master cylinder is filled with brake fluid कहा जाता है आपने देखा होगा brake fluid मिलता है brake fluid and connected to slave cylinders a2 through hydraulic tubes अब a2 का surface area a1 से कैसा है बहुत ज्यादा है तो हम क्या कह सकते हैं when brake pedal apply very small force f1 on piston p master cylinder is pushed and the pressure is given by p1 is equals to f1 by a1 यानि इस पे apply होने वाला pressure क्या है p1 is equals to f1 by a1 फिर बात में हमने कह दिया thus the piston in slave cylinder also push forward to maintain oil level and this causes friction between rotating disc rotating disc क्याने कौन से भी जो rotate हो रहा है उसके सामने rotating disc and thus vehicle stops और इस वज़े से हम लिख सकते हैं फिर से f2 is equals to force जो f2 act होगा p2 into a2 but pascal slot के इसाब से p2 और p1 कैसे हैं same है therefore हम यहाँ पे equation बनाएंगे that f2 is very very larger than f1 यहने small force on pedal pedal पे कैसा force है small very small force on pedal creates large force on wheels and this is the principle for hydraulic brakes बहुती आसान lecture था है हमें hydraulic brakes और hydraulic lifts के बारे में पता चल गया है हहाँ पे कि exactly होता क्या है hydraulic brakes hydraulic lift मुझे लिखके भेजिए समझ में आ गया होगा आपको एक short note तो confirm exam में आएगी बिल्कुल आएगी और इसके बाद में हम छोटे छोटे दो और short note देखने वाले है लेकिन हो अगले lecture में देखेंगे आपको समझ में आ गया है बेटा तो comment section में लिखते रही है मेरे साथ और मुझे लिखके भीजते रही है ओमर करना बहुत ज्यादा important है लिखके देखना बहुत ज्यादा important है अगर आप लिखोगे नहीं तो बेटा exam तो आपकी return ही है exam तो oral बिल्कुल भी नहीं है तो यह पढ़ना है exactly और कैसे पढ़ना है numerical को कैसे पढ़ा जाता है सब मैं उसमें बताऊंगा तो उसके लिए भी रहा देखिएगा मैं बंडे नहीं तो Tuesday के आसपास वो lecture कैसे कर दूंगा upload कर दूंगा लेकिन हवे आपको बस एक ही tip देता हूं बहुत ही अच्छी कि जो भी आप यह उसको लिखके देखना ही होता है बार बार लिखके देखना होता है बार थग जाएंगे तो फिर से एक बार देखके लिखना होता है तो लिखते रहिए क्यूंकि एक्जाम रिटन है एक्जाम में कोई किसी को कुछ नहीं पूछता आपके paper पे क्या लिखा है that is the only thing which matters in our examination, तो we can write and we can win this process, तो बेटा लिखके मुझे भेजते रहिए, चैनल को लाइक कीजे, शेयर कीजे, सस्क्राइब कीजे, और बेटा पढ़ते रहिए, ठैंक्यू